हेलो, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं बहुत ही अच्छे होंगे। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं।
तो आज हम anda curry कुछ अलग ही तरीके से बनाएँगे जो कि आपको बहुत पसंद आएगी। टेस्ट भी अलग होगा और बनाने का तरीका भी अलग होगा। तो पहले मैंने यहाँ पे मेन चीज़ें तैयार करके रख ली हैं, जैसे कि प्याज को मैंने छील करके धो करके अच्छे से रख लिया है, टमाटर को भी मैंने अच्छे से धो करके रख लिया है। अब प्याज को मैंने मोटे मोटे टुकड़े में कट किया है और यहाँ पे कढ़ाई गरम है, इसमें मैंने डाल दिया है सरसों तेल। गरम होते ही इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा, तीन इलायची को कूट करके डालेंगे और एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का, एक चक्र फूल और एक काली मिर्च है साबुत और लौंग है, इसको डाल देंगे। तो हल्का सा कलर चेंज होने के बाद मैंने प्याज को डाल दिया है इसमें और इसको अच्छे से चला देते हैं। अब यहाँ पे मैंने टमाटर भी कट कर लिए हैं, ये भी मैंने मोटे मोटे टुकड़े में कट किया है। अब टमाटर को भी साथ में डाल देंगे और इन सबको चलाते हुए अब भूनेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक तेज़पत्ता भी डाला है, अदरक डाला है और ये खाते पीते घर के लहसुन है, इतने बड़े बड़े लहसुन को मैंने चार पाँच डाला है। छोटा छोटा हो तो आपको थोड़ा ज़्यादा डालना पड़ेगा। अब इन सारी चीज़ों को मैं भून लेती हूँ। और यहाँ पे मैंने अंडे को पहले से ही उबाल करके छील करके रखा था, इसको मैंने कट लगाया है, दो से तीन कट लगा देंगे इसमें। और तब तक हमारे यहाँ पे टमाटर प्याज भी भून के तैयार हो गया है। तो मैं अब इसे एक बड़े से थाली में निकाल लेती हूँ और इसे रख देती हूँ पंखे के नीचे, ठंडा हो जाए। तो चलिए अब आगे का काम कर लेते हैं। तो उसी कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा सरसों तेल और डाला है, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी है इसमें और थोड़ा सा नमक डाल दी है। अब हम इसमें डाल देंगे अंडे को। सारे अंडे मैंने डाल दिए हैं अच्छे से, इसको हम फ्राई कर लेंगे। तो अंडे फ्राई हो रहे हैं तब तक हम मसाले तैयार कर लेते हैं। तो एक चम्मच हल्दी पाउडर, डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर और दो चम्मच मैं मसाले डाल रही हूँ। तो इसमें धनिया और जीरा पाउडर दोनों मिक्स हैं और ये वो सीक्रेट चीज़ है, एक चम्मच बेसन। बहुत ही अच्छा इसमें टेस्ट भी आता है और करी में थिकनेस भी आती है अच्छी सी। तो अब हम इसमें पानी डाल के घोल लेंगे अच्छे से। तो यहाँ पे मैं अंडे थोड़े से ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ, तो मैंने एक चम्मच बेसन डाला है। अगर आप कम क्वांटिटी में बना रहे हैं तो आप आधा चम्मच ही डालना बेसन। तो चलिए अंडे फ्राई हो गए हैं, मैंने इसे निकाल दिया। इसी तेल में अब मसाले डाल देंगे। अब अच्छे से इसे भूनेंगे। तो जो कटोरे में थोड़े से मसाले लगे हुए थे मैंने पानी डाल के निकाल दिया है। अब इसे दो मिनट तक भून लेंगे। तो ये ऊपर ऊपर तेल दिखाई देने लगा है, तो इससे समझ जाना कि मसाले अच्छे से भून गए हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे जो टमाटर और प्याज को भून के रखा था, उसको मैंने पीस करके इसमें डाल दिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे भी हम दो से तीन मिनट तक भूनेंगे।
तो साथ ही हम नमक डाल देते हैं, एक चम्मच कसूरी मेथी डाल देते हैं इसमें और चलाते हुए इसे भूनेंगे अब। तो इसे भी भूनते हुए दो से तीन मिनट हो गए हैं। तो यहाँ पे मसाले अच्छे से भून गए हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे जो अंडे को तल करके रखा था, वो मैंने डाल दिया है। और थोड़ा सा पानी डालेंगे तो गर्म पानी इसमें डालेंगे। तो ग्रेवी थिक है, बहुत ही ग्रेवी थिक है तो इसमें और गर्म पानी डाल देते हैं। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसका ढक्कन लगा के पाँच मिनट तक कुक कर लेंगे। मतलब पकने देंगे पाँच मिनट तक, ढक्कन इसका लगा देते हैं। तो चलिए पाँच मिनट हो गए हैं, मैंने इसका ढक्कन हटाया है और गैस बंद कर दिया है यहाँ पे। तो बहुत ही टेस्टी हमारा anda curry बनके तैयार है। मैंने इसे अलग अंदाज में अलग तरीके से बनाया है, तो आपको ये तरीका कैसा लगा ज़रूर बताना और पसंद आए तो एक लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो एक सब्सक्राइब भी कर देना। तो लास्ट में मैंने यहाँ पे धनिया पत्ता और हरी मिर्च डाला है इसमें और मिक्स भी कर देते हैं। तो देख ही सकते हैं बहुत ही थिक ग्रेवी इसकी बनी है और बहुत ही टेस्टी बना था फ्रेंड्स। आप एक बार ट्राई ज़रूर करना और कैसी लगी आपको ज़रूर बताना।
तो चलते हैं फ्रेंड्स, मिलेंगे अगले रेसिपी में। तब तक के लिए bye bye and take care.